एक बार फिर आपका हमारे इस चैनल में हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन। स्वयं सहायता समूह की महिलाओं के लिए एक खुशखबरी लेकर आया हुआ हूँ। जो महिलाएँ थी उनको यहाँ पर एक दशमलव पैंतीस करोड़ रुपए से भी अधिक उनको ऋण आज वितरण कर दिया गया है। जो महिलाएँ थी उनको यहाँ पर किसी भी प्रकार की समस्या ना हो और उन्हें यह भी कहा कि अगर आप यह ऋण जल्दी चुकाते हैं और जल्दी ही इस आपको दोबारा से ऋण यहाँ पर दिया जाएगा। तो काफ़ी अच्छी खबर आप सभी महिलाओं के लिए लेकर आया हुआ हूँ, सभी दीदियों के लिए लेकर आया हुआ हूँ। तो आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं, नए हैं, तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर ही प्रेस कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो लगातार आपके समक्ष रह, लाता रहता हूँ। तो आप बने रहें हमारे इस चैनल के साथ, इस वीडियो को फुल वॉच करें और आपको मैं महत्वपूर्ण जानकारी आपके लिए लेकर आया हुआ हूँ। समय पर ऋण चुकाएं, दोबारा ऋण पाएं, यानी कि आप अगर समय पर ऋण चुकाते हैं तो दोबारा से आपको ऋण यहाँ पर सरकार दी देने वाली है। तो काफ़ी अच्छी खबर है। बैंक ऑफ इंडिया द्वारा प्रखंड की तीन शाखाओं के माध्यम से स्वयं सहायता समूह की महिलाओं के बीच एक दशमलव पैंतीस करोड़ रुपये का ऋण वितरण कर दिया गया है। तो काफ़ी अच्छी खबर है आप सभी महिलाओं के लिए। जो एक दशमलव पैंतीस करोड़ ऋण था वह आप सभी महिलाओं को बांट दिया गया है। जो यह पैसा है आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है, क्योंकि आप इससे अपना खुद का काम स्टार्ट करेंगी और आपके लिए यह एक एक रुपया बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। तो बताते हैं आपको क्या यहाँ पर महत्वपूर्ण रहने वाला है। बैंक ऑफ इंडिया द्वारा प्रखंड की तीन शाखाओं में यहाँ पर स्वयं सहायता समूह को ऋण वितरण कर दिया गया है। इस मौके पर मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित बैंक के जनरल मैनेजर सतीश कुमार ने कहा कि ऋण लेने वाली महिलाएँ इसका उपयोग और व्यवसाय से में सही तरीके से करें, यानी कि आप अगर अपना व्यवसाय शुरू करना चाहती हैं तो आप सही तरीके से और सही जानकारी के साथ अपना कुछ भी व्यापार शुरू कर सकती हैं। हर एक पैसे का ख्याल रखें, इसमें वे बैंक को समय पर ऋण चुकाए चुका पाएंगी। अगर आप हर एक पैसे को ख्याल रखती हैं, हर एक पैसे की कीमती यहाँ पर समझती हैं, तो यहाँ पर आपको यह पैसा लौटाना भी है, यह ऋण जो है बैंक को समय पर चुकाना भी पड़ेगा। ऐसा करने पर वह दोबारा अधिक ऋण प्राप्त कर सकेंगी। यदि आप ईमानदारी के साथ काम करती हैं, यदि आप ईमानदारी करती हैं तो बैंक भी आपके साथ ईमानदारी के साथ काम करेगा। आपको जितना अभी ब्याज यह ऋण मिला है उससे भी ज़्यादा आपको यहाँ पर बैंक दे देगा, क्योंकि आपकी ईमानदारी पर ही आपका यह जो ऋण है वह टिका हुआ है। तो आपको ईमानदारी करने के साथ साथ आपके पैसे को, अपने पैसे को अच्छे जगह पर लगाएं, अच्छे व्यवसाय में लगाएं और हर एक रुपये का कीमती यहाँ पर समझें कितना कीमती आपके लिए यह पैसा रहने वाला है। समय पर ऋण चुका कर बैंक ऋण पाना व्यवसाय में आगे बढ़ने का मूल मंत्र है। यानी यानी कि आप समय पर अगर ऋण चुका लेती हैं और ऋण पाना व्यवसाय में आगे बढ़ने की एक पूंजी भी कहलाती है। तो आप इस पूंजी को अपना अच्छी तरह से ध्यान रखिए, क्योंकि आपकी जीवन की सारी कमाई है और ईमानदारी से कारोबार कर आप एक बेहतर नागरिक बन सकते हैं। यदि आप ईमानदारी के साथ काम करते हैं, अपने कारोबार को बढ़ाते हैं, डेवलप करते हैं, तो आपके लिए यह पैसा बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। तो उन्हें कहा कि बैंक ग्रामीणों को स्वावलंबी बनाने के लिए सदैव तत्पर रहते हैं। तो आप यहाँ पर स्वावलंबी बनेंगी, आत्मनिर्भर बनेंगी, ऐसे में ग्रामीणों को यहाँ पर ऋण दिया गया है। तो आप इस ऋण को सही तरीके से सही जगह पर यहाँ पर ऋण को उचित स्थान पर लगाएं। जनरल मैनेजर ने बताया कि पूरे ज़िले में की साठी शाखाओं में कुल 2400 स्वयं सहायता समूह को जो था इसमें आजीविका के लिए ऋण दिया गया है। तो 2400 स्वयं सहायता समूह को यहाँ पर ऋण दिया गया है। आप भी इसमें जुड़ी हुई हैं तो आपको भी यह ऋण मिल गया होगा। तो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण खबर है। तो आप आपको मिल गया है तो आप अपने पैसे को संभाल कर रखिए, ईमानदारी से अपना कोई नया कारोबार स्टार्ट कीजिए, अपने साथ साथ औरों को भी रोज़गार दीजिए। अगर आप अच्छा खासा यहाँ पर रोज़गार खोल लेती हैं तो आप आत्मनिर्भर और स्वावलंबी बनने से आपको कोई नहीं रोक सकता है। तो मैं आपको बता दूं कि आप अपना कोई भी व्यवसाय करें, ईमानदारी ज़रूर करें अपने व्यवसाय के साथ और अपने बैंकों के साथ जो आपको यहाँ पर ऋण दिया गया है। समय से ऋण लौटा दें और आपको दोबारा से अच्छा खासा बैंक आपको ऋण, दुगना आपको ऋण दे देगा। तो इसमें प्रखंड समन्वयक सुमी मार्डी ने बताया कि चाकुलिया प्रखंड के मटूर खान खाम जो शाखा में पंद्रह ग्रुप के बीच सोलह लाख वेंद शाखा से सत्ताईस ग्रुप के बीच चौवालीस लाख तथा चाकुलिया से चालीस समूहों के बीच पिछहत्तर लाख रुपये का ऋण दिया जा रहा है। यानी कि इन महिलाओं को पिछहत्तर लाख रुपए तक ऋण दिया जा रहा है। इसमें प्रथम, द्वितीय और तृतीय क्रेडिट लीकेज की महिलाएं समूह जो है शामिल हैं। यानी कि प्रथम, द्वितीय, तृतीय के जो जो ली, क्रेडिट लीकेज जो हैं महिलाएं समूह की वह शामिल हैं। प्रथम लीकेज में पहली बार ऋण लेने वाली महिलाएं शामिल हैं। द्वितीय लीकेज में दूसरी बार ऋण लेने वाली यहाँ पर महिलाएं शामिल हैं और तृतीय में तीसरी बार यानी कि जो ऋण बार बार ले रही हैं, ऋण तीन बार ले चुकी हैं, वह महिलाएं शामिल हैं। यानी कि इनको अलग अलग तीन कैटेगरी में बांटा गया है। पहले में जो पहली बार ले रहे हैं, दूसरे में जो दूसरी बार और तृतीय में जो तीन बार ऋण ले चुकी हैं, ऐसी महिलाएं शामिल की गई हैं। उन्होंने महिलाएं समूह को ग्रुप इंश्योरेंस के बारे में भी बताया, यानी कि आप इंश्योरेंस भी आपका कर दिया जाएगा। क्या यहाँ पर ग्रुप का इंश्योरेंस रहने वाला है, कितना आपको बेनिफिट रहने वाला है, क्या आपको ब्याज दर रहने वाली है, सब कुछ आपको बताया गया है। कार्यक्रम में जे एल एस सी एस की जिला परियोजना प्रबंधक आसियाना मलिक की बैंक ऑफ इंडिया के शाखा प्रबंधक दीपक कुमार नो नोनिया जो थे वह शामिल थे। सुहागनी जो अलग अलग इसमें लोग शामिल थे। आपको यहाँ पर इस इन पात्रों के माध्यम से उपस्थित थे और आपको यह पैसा दे दिया गया है। तो आपको सारी डिटेल बता दी है मैंने इस वीडियो के माध्यम से। तो आपको पैसे किस चीज़ में इन्वेस्ट करने हैं, कहाँ पर इन्वेस्ट लगाने हैं और कितना आप यहाँ से ऋण ले सकती हैं और क्या कारोबार आप शुरू कर सकती हैं, मैंने कई पिछले वीडियो में आपको बताया है। तो आप कौन-कौन से आप यहाँ पर कारोबार स्टार्ट कर सकती हैं ताकि आप अपने साथ-साथ औरों को भी रोज़गार दें, अपना भी रोज़गार खोलें। मौके पर बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से ऋण धारकों को उपहार की भी भेंट कर दिया गया है, यानी कि आपको धारकों को, महिलाओं को, समूह को यहाँ पर उपहार के स्वरूप यहाँ पर भेंट दे दिया गया है। तो आपको समय से यहाँ पर इस ब्याज को बैंक को लौटा दें और ऋण को, और आपको दोबारा से यहाँ पर ऋण सरकार दे देगी और भी अधिक मात्रा में आपको ऋण देने वाली है। तो आपने हमारे इस वीडियो को, अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगे तो हमारे इस वीडियो को एक लाइक कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर लीजिए और हमारे कमेंट बॉक्स में यह ज़रूर बताइए कि आपको कितना ऋण मिला, आप क्या बिजनेस स्टार्ट करनी चाहती हैं। शायद हो मैं आपको कुछ यहाँ से जानकारी दे सकूँ, आपकी कुछ हेल्प कर सकूँ। हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर बताएं, अपनी जानकारी ज़रूर दें, कौन से ज़िले से हैं, कौन से राज्य से हैं, क्या आप काम स्टार्ट करनी चाहती हैं। तो आपको मैं इसी तरह की नई टेस्टिंग वीडियो लगातार आपके समक्ष लाता रहता हूं। तो मिलते हैं इसी तरह की नई टॉपिक और नई वीडियोस के साथ। तब तक मेरे सारे बहनें, सभी सारी महिलाएं, समूह की महिलाएं, सभी को कॉन्ग्रेचुलेसन, बधाई हो आपको। तो मिलते हैं इसी तरह की नई टॉपिक और नई वीडियोस के साथ। तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। Thank you, bye bye, take care.